हेलो दोस्तों, csc Parivar में एक बार फिर से आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं CSC e-Stamp Service के बारे में। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आप लोगों को पता होगा कल की डेट में CSC E stamp की सर्विस जो है उत्तर प्रदेश में लॉन्च हो चुकी है। यानी कि अभी तक दिल्ली है या फिर अदर स्टेटों में दो चार स्टेट ऐसे थे जहां पे ई स्टाम्प की सर्विस csc के द्वारा लाइव हो चुकी थी। हालांकि csc में जो ये प्रोजेक्ट है CSC E-Stamp का, वो बहुत ही पहले लॉन्च कर दिया गया था, बट स्टेट वाइज अब इसको लॉन्च किया जा रहा है, यानी कि सर्विस को लाइव किया जा रहा है। कौन सी स्टेट में कब लाइव की जाएगी, उत्तर प्रदेश में कब लाइव किया गया है और जो स्टाम्प का यूज़र आईडी और पासवर्ड है VLE को कब तक मिल जाएगा, इन सभी सवालों के जवाब आज की इस वीडियो में हम जानेंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल पे नए हैं तो। अगर पुराने हैं तो वीडियो को देखने के बाद लाइक ज़रूर कर दीजिए कीजिए, जिससे हम लोगों को एक मोटिवेशन मिल जाता है आप लोगों तक वीडियो और अच्छे से बनाने का। तो चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि ई स्टाम्प की जो सर्विस थी वो बहुत ही पहले लाइव कर दी गई थी कि csc में ई स्टाम्प का काम आने वाला है और वो प्रत्येक VLE को मिलेगा। हालांकि अभी कुछ दिनों पहले यानी कि दो से तीन महीने के करीब पहले सभी डिस्ट्रिक्ट मैनेजरों ने, उत्तर प्रदेश की मैं बात कर रहा हूँ, अलग अलग स्टेट में अलग अलग प्रकार से अलग अलग डेट में मांगी गई होंगी VLE की डिटेल जो स्टाम्प का काम करना चाहते हैं। बट उत्तर प्रदेश में दो से तीन महीने पहले ई स्टाम्प के लिए डिस्ट्रिक्ट मैनेजरों ने डिटेल मांगी थी, उनका एफिडेविट मांगा था कि ब्लॉक लेवल पर ई स्टाम्प का जो काम करना चाहते हैं जो VLE, एक ब्लॉक में दो VLE को ई स्टाम्प का काम मिलेगा। उनकी डिटेल डिस्ट्रिक्ट मैनेजर द्वारा स्टेट को भेजी गई है। और कल की डेट में हमारे जो सीईओ हैं संजय कुमार राकेश, इनके द्वारा और जो उत्तर प्रदेश के प्रेसिडेंट हैं उनके द्वारा ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जो प्रोजेक्ट है ई स्टाम्प का, वो csc के तहत लॉन्च कर दिया गया। जितने भी VLE भाइयों ने CSC E-Stamp के लिए डॉक्यूमेंट अपने भेजे थे, डिस्ट्रिक्ट मैनेजर को दिए थे, कुरियर किया था, उन सारे लोगों को यूज़र आईडी पासवर्ड बहुत ही जल्द आ जाएगा। आप लोगों को पता होगा कि ई स्टाम्प जो पहले हलफनामे बनते थे, स्टाम्प बनते थे, वो ऑफलाइन होते थे, यानी कि उनमें बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ता था। कहीं पे ऑनलाइन शो नहीं होता था क्योंकि रजिस्ट्रेशन नहीं उसका सही से क्लियरली मेंशन रहता था। ऑफलाइन टाइप होता था, टाइप होकर के वो बनता था। बट अब वो ई स्टाम्प बंद हो चुके हैं। आप कहीं भी कचहरी तहसील कहीं भी जाएंगे, अपने आसपास की जो आपकी कचहरी या तहसील लगती है, कलेक्ट्रेट लगती है, वहाँ पे जब जाएंगे आप ई स्टाम्प मांगेंगे पुराना वाला तो वो नहीं मिलेगा। वहाँ पे कहीं कहीं पर जो डिस्ट्रिक्ट से यानी कि तहसील वाइज कुछ ई स्टाम्प के वेंडर्स हैं उनको काम दे दिया गया है, जिससे वो काम कर रहे हैं। बट यानी कि अब मान लीजिए पहले जो बहुत सारे लोग ई स्टाम्प बनाते थे, वकील लोग बनाते थे, अब अगर से अचानक से अगर ऑफलाइन वाले ई स्टाम्प बनना बंद हो जाएंगे तो जो दो चार कंप्यूटर वाले होते हैं ऑनलाइन वाले, उनके पास बहुत भीड़ लगना स्टार्ट हो जाती थी। इसी वजह से csc ने ई स्टाम्प का जो काम है प्रत्येक ब्लॉक में VLE को देना स्टार्ट कर दिया, जिससे कि वहाँ की जो भीड़ है वो कंट्रोल होगी। csc का हमेशा से यही काम रहा है कि जितनी भी सुविधाएं हैं जन जन तक, गांव-गांव तक, घर-घर तक पहुंचाना रहा है। तो उसी के उद्देश्य को ध्यान में रखते हुए csc ने ई स्टाम्प का काम csc VLE को दिया है। मैं आशा करता हूं कि जितने भी सारे csc VLE भाइयों को ये काम मिलेगा वो अच्छी तरह से अपने कार्य को, अपने कार्य के प्रति ईमानदार और निष्ठा से काम करेंगे। जितने भी VLE भाइयों ने डिटेल भरी थी उन लोगों को यूज़र आईडी जो पासवर्ड है बहुत ही जल्द उनके मेल पर भेज दिया जाएगा। तो जैसे ही मेल पर यूज़र आईडी और पासवर्ड आएगा आपको हमारे चैनल के माध्यम से एक वीडियो मिल जाएगा, जिससे आपको क्लियरली लॉगिन करके बता दिया जाएगा कि आप लोग कैसे ई स्टाम्प प्रिंट कर सकते हैं। उसके तो यही था csc की तरफ से बहुत ही बड़ा अपडेट कि ई स्टाम्प की जो सर्विस है csc की उत्तर प्रदेश में लॉन्च कर दी गई है। अब जितने भी सारे csc VLE भाई हैं वो खुश हो जाइए, उनको ई स्टाम्प का काम मिलना स्टार्ट हो जाएगा, यूज़र आईडी पासवर्ड मिलना स्टार्ट हो जाएगा। जैसे ही मिलेगा आपको वीडियो मिल जाएगी। तो चैनल पे बने रहिए, चैनल पे नए हैं तो subscribe कर लीजिए और लोगों तक, अपने दोस्तों तक ज़रूर शेयर कर दीजिए, जिससे उन लोगों तक भी ये जानकारी आसानी से पहुंच सक पहुंच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। चैनल को ज़रूर subscribe कर लीजिए।